Hello everyone and welcome back to my channel तो आज की इस वीडियो में हम एक होली स्पेशल रेसिपी बनाने वाले हैं जिसका नाम है एगलेस ठंडाई डोनट्स जितने ज़्यादा ब्यूटिफुल लगते हैं उनसे कही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और इनकी रेसिपी भी बहुत इजी और सिंपल है तो चलिए जल्दी से बराना स्टार्ट करते हैं हम अपने एगलेस ठंडाई डोनट्स तो सबसे पहले हम बटर मिल्क बनाने के लिए एक बोल में आधा कप दूद लेंगे फिर हम इसमें एक टी स्पून विनेगर डालेंगे और एक स्पून के हेल्प से अच्छे से मिक्स करके साइट पर रत बेंगे फिर एक दूसरे बोल में देड़ कप मैदा डालेंगे वन फोर्थ कप पाउडर शुगर डालेंगे आधा टी स्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून बेकिंग सोडर डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून सॉल्ट डालेंगे और वन टेबल स्पून रेडी मेड थंडाई पाउडर डालेंगे फिर हम एक spatula के help से अपने सारे dry ingredients को अच्छे से mix कर लेंगे इसके बाद हम इसमें 1 pot cup refined oil डालेंगे एक टेबल स्पून दही डालेंगे और पहले से बना के रखा हुआ butter milk आड़ करेंगे फिर हम एक spatula के help से इन सारे ingredients को अच्छे से mix कर लेंगे थोड़ा सा combine होने के बाद में हम अपने हाथों से इस mixture को set कर लेंगे फिर हम इसे almost 30-40 minutes के लिए cover करके रख देंगे क्योंकि हम इस recipe में yeast नहीं use कर रहे हैं तो ये अपने size में double नहीं होगा बलकि थोड़ा soft हो जाएगा उसके बाद हम अपने work top पे थोड़ा सा मैदा dust कर लेंगे बाद हम अपने मैदे की ball रखे एक clean rolling pin के health से इसे अच्छे से बेल लेंगे हमें इसे एक inch की थिकनेस तक बेलना है फिर मैं यहाँ एक donut cutter यूज़ करके donuts cut कर रही हूँ आप चाहे तो कोई भी glass या bottle cap यूज़ कर सकते हैं तरह बहुत ध्यान से side से excess मैदे को हटा लेंगे इस process को repeat करके हम अपने बाकी सारे donuts भी तयार कर लेंगे इसके बाद हम अपने donuts को low to medium hot oil में डालके golden brown color आने तक अच्छे से fry कर लेंगे आप देख सकते हैं हमारे donuts धीरे धीरे rise हो गए हैं और हमारे donuts में एक बहुती beautiful सा golden brown color आ गया है अब हम इसे एक plate में निकाल लेंगे और इसी तरह से हम अपने बाकी के सारे donuts fry करके रख लेंगे चॉकलेट ग्लेज बनाने के लिए हम एक bowl में एक cup chopped white chocolate लेंगे और इसे microwave करके अच्छे से melt कर लेंगे उसके बाद हम इसमें 2 टेबल स्पून vegetable oil डालेंगे और इसे एक spatula के help से अच्छे से mix कर लेंगे फिर हम इसमें 1 टेबल स्पून ready made थंडाई powder डालेंगे और इसे भी अच्छे से एक बार mix कर लेंगे मारा ठंडाई chocolate glaze ready है फिर हम अपने सभी डोनट्स को इसमें 1 बाई 1 डालके अच्छे से coat कर लेंगे के बाद हम अपने डोनट्स के उपर chop पिस्ता और almond डालके इसे गार्णिश करेंगे डोनट्स को थोड़ा और ब्यूटिफाई करने के लिए मैं हाँ silver balls का यूज़ कर रही हूँ एंड में थोड़े से rose petals भी यूज़ करेंगे उसी के साथ हमारे ये holy special eggless ठंडाई डोनट्स बनके ready हैं I hope आपको मेरी recipe जरूर पसंद आई होगी Thank you so much for watching and मेरे efforts को appreciate करने के लिए please don't forget to like, share and subscribe to my channel